कहां सामीदान में लिखा है कि दिल्ली के अंदर सतर महिला नहीं करोंगे। जनता के विश्वास को तोड़ा जा रहा है, हमारा समिधान की धजियां उड़ाई जा रही है। पीछे ये पोस्टर जो आप देख रहे हैं, एहरा नेशनल पार्टी के तमाम लोग आज यहां पर मौझूद हैं और सवाल, सरकार से तमाम जो हैं, वो कठोर सवाल जिसे हम कही कि वो किये जा रहे हैं, और उनके सवाल इस पोस्टर पर सीधे तोर पर लिखे गए हैं। इवियम को लेकर लगातार सवाल उठाय जा रहे थी, बैलेट पेपर से चुनाव हो, ये भी कहा जा रहा था, लेकिन इलेक्शन कमिशन और सरकार की तरफ से इसको लेकर अभी तब कोई टिपनी की नहीं गई है, अब इनके क्या कुछ सवाल हैं, सरकार तक कैसे इनके सवाल पहुचेंगे, इनी से बात करते हैं, क्या ना में आपका? इलेक्शन में हो, चाहे वो MCD के चुनाव हो, या कहीं और के निगम के चुनाव हो, या विधायक के या फिर बड़े इस तर के, होरी धानली सब में हैं, वीडियो भी सामने आ रहे हैं, उसके बावजुद भी कोई एक्शन होता नहीं है, बिल्कुल सही कहा कि वो हेरा फेर कि हत्या है, हमारे जनता के विश्वास को तोड़ा जा रहा है, हमारा समिधान की धजियां उड़ाई जा रही है, वो थोड़ी थोड़ी चोरी भी एक जमा हो जाता है, तो वो पहाड बन जाता है, और वही वो कर रहे हैं, हर्याना में 50 सीटों पर ठीक है, पड़ालग चुना जाता है, तो उसके अंदर जो कमिशनर होना चाहिए, जो स्टाफ होना चाहिए, वो महिला हो, सोसल एक्टिविस्ट हो, जनलिस्ट हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, आईस हो, यानि की जनता की तरफ से होना चाहिए, लेकिन उसको एक साल के अंदर दो-दो कमिशनर परदानमत्री बदल दीते तो एलेक्शन कमीशन में क्या कमिया नजर आ रहे हैं अलेक्शन कमीशन में खामिया tastes के नहीं हैं जब तक सरकार का उनको समिधान के ताथ जो आर्टिकल 14 है समता का उस समता का अधिकार दो जितनी भी 5000 पार्टियां है लेकिन आपको बीजेपी दिखता है आपको कॉंग्रेस दिखता है आपको हमादी पार्टी दिखता है तो 5000 पार्टिया कांगे तो वो आपने जो है एक ही ताली के चट्ट वह की सिलिया है क्योंकि election commission ने एक बड़ा पार्टी छोटा पार्टी एक पार्टी एक गुर्णाइट पार्टी आपने डिवाइट कर दिया है तो यह समीधान में कहीं लिखा है क्या जिस तरह से समीधान में 272 सरकार बनाएंगी यह नहीं लिखा हुआ उसी तरह से आज जब बक्त कर दोगे हम कहां समीधान में कि अंदर केंदर करने जा रहे हैं चुकि भआरत की राजधानी जो है आप जो सवाल हुटए हैं तब होते रहते हैं चुनाव हो चाहाई चुनाव की दॉससे लिए तब बात कर रहें जो भी वह भी लोगतांत्रिक हत्या है अब जो है इवियम में जो गड़वनियां वह आवाज तो उठ रही है दवाया जा रहा है वहां पे ये जंतर मंतर पे इतियासिक जगह पे भी चारों तरफ से घेरे में हम रहते हैं लेकिन हमारी आवाज नहीं सुनी जा रही है आज नहीं सुनी जा रही है कल सुनेंगे और नहीं सुनेंगे तो फिर हम अपने हातों में अधिकार लेंगे जिस तरह से कॉंग्रेस की सरकार जब अदि महलायें युवायें जो लड़कियां हैं पड़ी लड़कियां हैं वो लोग आएंगे और सत्ता को समालेंगे और ये तमाम कुकर्मूते तमामुजूर। बुढ़े लोग जो बार-बार हमारे उपर शासन किया है इनको बाहर करेंगे और इन लोगों ने जितना लूटा है जितनी दौलत लूटी है जितना भी कालधन लूटा है हम इन से लूट करकर के दिल्ली को लूटियन जोन की तरह खुबसूरत बनाएंगे क्या लग रहा है महिलाओं के लिए बात कर दी गई है महिलाओं सरकार चलाएंगी दिल्ली की अब क्या लग रहा है अफकोर्स नेशन को चेंज चाहिए और हम लोग बदलाओं लाएंगे कैसे लाएंगे बदलाव जो सरकार चाहती है उनके रिमोट से चलती है तो वो जनता के लिए या देश के लिए क्या कर सकती है जब अपने लिए कुछ नहीं कर सकती है तो आपने लिए जाएगा सरकार की तरफ से अच्छा आप जान सकते हो इसलिए नहीं दिया जा सकता है वो डिमोट से चलने वाले डुग डुगी बजाने वाले को देते हैं नहीं तो देखो देश में एतने अच्छे लोग जो साइन्स टेकनोलोजी पर बिलीव करते हैं परेलिके लोग इधर उदर भटकते हैं परेलिके लोग जी बिदेश जा रहे हैं और अनपढ़ लोग गवार लोग कुरसी पर बैठे हुए हमको वह देहीं नहीं सकते कोई पद पावर दे देते तो अभी तक हम आपके पास नहीं है कुछ ना कुछ वीजन लेकिन हम लोगों को मौका नहीं दिया गया है क्या लग रहा है आपको कि अगर इलेक्शन कमिशन निश्पक्ष हो जाए तो सरकार चेंज होगी या कुछ बदलाव आगे आपको पता चल जाएगा जब बनेगी जब इनको खड़ा करेंगी जब प सरकार चलाने का दायत हुँ बहुत बड़ा जो है वो दावा कर रहे हैं कि दिया जाएगा क्या लग रहा है आपको क्योंकि मुख्यमंत्री महिला है इस बार भी दिल्ली की क्या वो अपना महिला का जो महतु है वो नहीं निभा पा रही है नहीं निभा रही है नहीं निभा तो उनको यहीं नी पता कि उनके हग है उनको बता नीज तरह से लेकिन भोंग मैं ने थाब हिसे ज़ोन के उनको करना क्या है इसी नहीं बढ़ाव समझवाना है आगे लेकि आना है शुल को सबस्क्राइब है जैसे की महलो अमेरे बाया निकलो और नहींहों रड़ो और अपने हिपत के लिए लड़ो फे। पुलिस वाले आते हैं और उनको रात को भी उठाके ले जाते हैं तो यह नहीं पता कि रात में मतलब नी बनता कि हम उसको ले के जाए यह चीजे और भी बहुत सारी चीजे हैं बोलने के लिए जैसे हमें एलेक्शन में और तो जान निकलना चाहिए लड़ना चीजे अपनी बोलना चाहिए बहुत सारी चीजे अभी मैं इतना बूस अच्छे क्या लग रहे हैं मौजूदा जो सरकार है चाहिए वो दिल्ली की हो यह सेंट्रल की हो क्या काम नहीं कर रहे हैं इनकी अपनी लड़ाई काम कुछ करने नहीं दे रहे हैं इनके आपस में इतनी खीचा दा नहीं है बताइए तो यह क्या काम करेंगे जब ऐसे प्रश्टाचार के आरोप में मुखमंत्री जेल में हैं जब देखिये दिल्ली को एक दम चोड़ दिया मरने के लिए वहां क्या काम हो रहा था अब दिल्ली तरही तरही कर रही थी और आज भी वही हाल है आज भी एक ड पिर कैसे हैं उनको तो अपने और वि्षेफरी करकर सकती हूं अरे दिल्ली के लिए महिलाओं के हालत देखियां क्या सोधार हुग में कोई भी wherever Hak me नहीं हो रहा है यह सब बैयान बादी है और यह सब जूटे बादे हैं दिली सरकार तो बहुत दावे करती है महिलाओं के लिए काम करने को लिए प्र भी बस में हो या फिर तमाम मह items की दो आ रही भाई फिरी था वो अभी फिरी है ओके ये भी थोड़ी दिन के बाद कितम हो जाएगा उनको तो एक बहाना चाहिए कि भाई हम तो बहुत मजलूम हैं मजबूर हैं हम कुछ नहीं कर पा रहे हमारा काम नहीं हो पा रहा हमें बीजेपी नहीं करने दे रही जब आपको कर्ण माय के लिए भटक रही है महिला बेरोजगार है आद महिलाओं के परिवार देखिया आप लेकिन आपburnu की कैबिनेट में देखेंगे कितनी महिलाएं आएंगे अभी इनकी पार्टी के उंचे पदों पर देखिए कितनी महिलाएं हैं अभी इनके MP में देखिए राजसभा से कितनी महिलाएं महिलाओं के नाम पर छीथना तो बड़ा आसान किको महिला के लिए काम करना बड़ा मुश्किल करेऄं के नाम साइअ मैई दावा कर रहे हैं सतर Hybrid सेटों पर आप लोग चुनाव लड़ने चिप्ट मुद्ड अ 2007 इस के का मुद्धा है इसका का मुद्धा है बेरोज्गारी का मुद्धा है यह समुद्दे है महिला के सामने उसको परिवार चलाना है तो परिवार जो अच्छे से चला सकती है देश भी चला सकती दिल्ली भी चलाएंगी महिलाओं के जो हक हैं महिलाओं के जो हक मिलने चाहिए आद तक महिला उन हकों से बंचित है और बंचित रखा गया है महिला को द मैडब मैं मैं मोटा मोटा बंत्री बनने से पहले उसने वादे किये थे कि मैं होम गाड को पर्मेनेंट करूँ आप कई मार्शल के तो ऐसे जिनकी फैमिली उनकी बीबी उनको छोड़के चली गई है कि आप तो कमाते ही नहीं हो तो केजरी वाल जी कुछ शरम करो आपने क्या फिरिक किया मार्शलों की जिन्दकी खराब कर दी अब बसो का ले लिए लेकिन मार्शलों के साथ तो दिल्ली गॉवर्मेंट के नेता है वो कह रहे हैं कि एलजी और विजेपी की साइट से जो चीज होनी चाहिए जो फाइल पास होनी चाहिए विजेपी वह नहीं कर रही है दिल्ली के जितने भी नेता है सौरा भारत वाज खुद उनके साथ है म तो पहले अप्रूबल लेते तब उनको लगाते आप आपने उनकी खराब करी है बहुत से लोगों तो सब्सक्राइब करें मेरे तो आज यहां पर जो आए हो इसका मकसद क्या है मकसद यह है पार्टी के हम सयोग कर रहे हैं और यहां से चुनाव लड़ेंगे 70 महिलां का ल बलाए करेंगे पार्टी तो सभी बोलते हैं चंत करेंगे लेकिन जब पाद पर नेशनल पार्टी है संथेट डेगी जो आटे कि वहादे निभाएगी उनको चो नहीं हो भाते करती है वह मूजवानी बादे करती है करना पड़ेगा लेकिन आप तो पूरुश है महिलाओं को उतारने की बात कर रहे हैं तो महिला आप जो राश्टी देक्स हमारे करेंगे वह हमें मंजूर है लाला केजरीवाल जी ने तो देली बात करेंगे अपने अस्तर से काम करीए और दिली के इंदर जिस तरह महिला फिरी है मेरा आपसे बिंती आप कभी बस इश्टोप पे खड़े के देखिए अगर किसी बस श्टाप पे दस महिला दो पुरुस खड़े हैं अगर महिला हाथ दे रही है तो ड्रैवर बस को भगा के ले जाता है क्या वार में उस बस में मोजूद होता हूं तो मैं ड्रैवर से कहता कि इस पर सक्ति से सक्त कारवाई करें और महिला होते मैं उस समान करें यह फिर हमत करो फीर का ही मत करो पांच इरपे का टिकट कर दो उससे क्या टिकट का खरचा भी आएगा जो का अगज छपाई है कुस्तों खरचा आएगा सरकारी बजट में घाता नहीं होगा और महिला को सम्मान से आत्राभी कर पाएगी मेरा यही आती सीजन निवेदा ना कि इस और ध्यान दें सचाई क्या है दिल्ली की वह आज हमें यहां पर बता चुके हैं अरब एक और पार्टी जो है एहरा नैशनल पार्टी आज यहां पर फिर से यहां पर सामने आ रही है और चुनाव बड़े सवाल आज यहां से उठाए गए हैं और उन सवालों का जवाब कितना जल्दी मिलता है यह देखने का विशे रहेगा आपको क्या लगता है अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा कैमरा परसन सौरव के साथ में निशाल अक्वाल जनहित टाइम्स गिल्ली